नसीहत वह सचाई है जिसे हम कभी ध्यान से नहीं सुनते हैं और तारी प्रधोखा है जिसे हम पूरे ध्यान से सुनते हैं याद रखना बारिस के बुंदे भले ही छोटी हो लेकिन उनका लगताब रसना बड़ी बड़ी नदियों के बाहव बन जाता है वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी जिन्दगी में बड़ा परिवर्ता ला सकते हैं पानी में गिनेस कभी किसी की मोत नहीं होती मोत तो तब होती है जब तैरना नहीं आता उसी प्रकार पर इस्तीतिए समस्या तब बनती है जब उससे निपटना नहीं आता दुनिया की सबसे ससी चीज होती है सला एक से मांगो तो हजार लोग देते हैं लेकिन दुनिया की सबसे महंगी चीज है मदद हजारों सो मांगो तब जागर कोई एक देता है इसलिए किसी ने कहा है जिन्दगी की लड़ाई अकेले ही लड़ी पड़ती है सला तो सब देते हैं पर कोई साथ नहीं देता वक्त और अपने जब ये दोनों एक साथ चुट पहुचाते हैं तब इंसान बाहर से ही नहीं अंदर से भी तूट जाता है इंसान भी बड़ा अजीब है जब उपर वाले से कुछ मांगता है तो सोचता है वह सब सुन रहा है लेकिन जब वह ही इंसान किसी की बुराई करता है तब वह या बात भूल जाता है इंसान अपना वह चेहरा खुब सजाता है जिस पर लोग की नजर होती है पर अपने आत्मा को सजाने की कोशिस नहीं करता जिस पर परमात्मा की नजर होती है जब भी मन में कोई बुर्य ख्याल आए तो याद करना मैं जानता हूँ मैं तो कुछ तो हूँ क्योंकि उपर वाला कोई भी चीज वेकार नहीं बनाता खाने में कोई जहर मिला दे उसका इलाज हो सकता है और कुछ लोग इतर की तरह होते है सांत और चुप चापना कर अपनी खुस्पुच चारोर फैलाते है जिनकी रवो में खून नहीं जुमून दोरता है वहीं इंसान अपनी जिन्दगी में रिकॉर्ड तोरता है इसलिए जब भी चलो हस कर चलो कभी हारों के नहीं ऐसा इराता बना कर चलो सब कुछ भूल कर आगे बढ़ो कोशिस करो तो हल निकलेगा आज नहीं तो कल निकलेगा जिन्दा रखो उम्मीदों को तो बंजर से भी जल निकलेगा किसी की असलिया देखनी हो तो उसे इज़द दो किसी की नियाद देखनी है to उसे कर जदो और किसी की अच्छाई दिखनी है तो उसे मसावरा लो किसी ने क्या खूप कहा है मुझे उचायों पर देखकर बहुत लोग तो किसी ने मेरे पेरों के छाले नहीं देखे यहां दुनिया की कड़वी सच्चाई है कि हमारे आखे भी वहीं लोग खोलते हैं जिन पर हम आखे बन कर भरोसा करते हैं इसलिए दुष्ट इंसान की बातों पर भरोसा मत करो क्योंकि वह अपना स्वभाव नहीं छोड़ सकता जिस परकार सेरी हिंसा करना नहीं छोड़ सकत हैं आपको हर वक्त पता होता है कि आप के पास कितनी दोलत है लेकिन आपヤ नहीं जान सकते कि आपके पास कितना वक्त है जाते जाते अमरतम मोटिवेसन अपसे करना Casa आधा कभी खुद को किसी भी हाल में भिखरण न मत देना क्योंकि लोग रहुए मकान के इड़ तक ले ज